नमस्कार, परती परिकथा के अठारहवें भाग में आपका स्वागत है। तो कथा को आगे बढ़ाते हैं। पंडित सरबजीत चौबे ने कहा, बां, हंसने की कोई बात नहीं, यह हमारी भूखी गौ माता की आवाज़ है। दुख से छटपटाती हुई गैया विलाप कर रही है। बां, हमारा यही नारा है। जितनी बार हम लोग मिलकर यह नारा लगाएँगे, उतनी बार जित्तन के सिर पर गौ हत्या का पाप सवार होगा। एक बार बां करने पर चार हज़ार गौओं की हत्या का पाप, अस्सी हज़ार गौ हत्या का पाप चढ़ते ही वह खुद ब खुद पागल हो जाएगा। लगाइए नारा, बां बां, और ज़ोर से बीस बार बां। लुत्तो, बीरभद्र बाबू, रोशन बिस्वा और गुरुध्वज झा ठाकुरबाड़ी के चबूतरे पर खड़े होकर नारा लगा रहे हैं। बस बीस बार हो गया। अब एक बार परबतिया दाजू के नाम पर, एक बार मुंशी जलधारी दा के और एक बार राम पखारन सिंह के नाम पर आवाज़ दीजिए। बां। गरुधुज झा ने अपनी लंबाई का फ़ायदा उठाते हुए ठाकुर टोले का बीज जन्म खोलता है। क्यों, क्या बात है? ढोल बज रहा है बबुआन टोले की ओर, कान लगाकर सुनिए ना। बौभजन ठाकुर ने कहा, डिंग डिंग डिंग। हाँ, ढोल ही है। किस बात की ढुलाई है? सरकारी डोंडी? डिडिक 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 डिग डिग डिग। हर आमो खास को बजरिए ढोलाही ने के आगाह किया जाता है। तारीख तेईस अगस्त को जिला मजिस्ट्रेट साहब परती ज़मीन दखल करने आ रहे हैं। परती ज़मीन वाले अपना कागज़ पत्तर, दलील, दस्तावेज़ लेकर सर्किट कर्मचारी की कचहरी में उस दिन हाजिर रहें। डिडिक डिडिक। हैं? परती ज़मीन सरकार दखल करेगी? यह कानून कब बना? आ गया, नया कानून बनकर आ गया। अब बाँ करने से क्या होगा? देखा, इसीलिए एक महीना पहले से ही मार ट्रैक्टर से परती उधेड़ कर रख दिया जित्तन बाबू ने। कितना चलाक है। परती उधेड़ देने से क्या हुआ? कानून तो सबके लिए बराबर है। टीसन पर जाकर देखो, पाँच हज़ार गाछ पा, पार्सल से आए हैं। सचमुच में गुलाब बाग लगाएँगे क्या? डिडिक डिग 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 डिडिक डिडिक। लुत्तो कहता है, सारी बदमाशी जित्तन की है। मुझे अच्छी तरह मालूम है कि कलेक्टर साहब को गुमनामी चिट्ठी लिखकर यह सब कार्रवाई करवा रहा है। वह परती ज़मीन छिनवा कर क्या फ़ायदा हुआ? मन की खुजली और क्या। यह जित्तन बाबू का विजय डंका बोल रहा है। दो चक्कर परती बचा लिया पगलू ने। आहा, बेचारे जित्तन बाबू को जाकर देखो, माथे पर हाथ धरकर बैठे हैं। बारह सौ बीघे परती पर पार हो गई। मारो गोली, परती ज़मीन जाती है तो जाने दो, देखना सरकार को घाटा लगेगा, उसमें क्या उपजेगा भला। असल में इस सरकार को अकिल बुद्धि कुछ भी नहीं है। एक पागल आदमी के कहने पर मुफ़्त में परती छीन रही है।
अब करो खूब बा। डिडिक डिडिक डिडिक। ढोल की बोली लुत्तो को जरा भी नहीं सुहा रही है। लगता है ढोल बजाने वाला उसकी पीठ पर लकड़ी मार कर बजा रहा है। डिडिक। थोड़ा कसूर इसमें थाना सभापति का भी है। यदि पहले ही लुत्तो को मालूम होता तो बेकार परती क्या सरकार धनहर ज़मीन भी ले ले लोगों की। इससे लुत्तो का कुछ आता जाता है। लेकिन गाँव में यह बात घर घर फैल रही है कि जित्तन के कहने पर ही सरकार ने यह कानून बनाया है। लोग जो कहते हैं ठीक है शायद। कानून कचहरी में कोई जीत नहीं सकता मिसर खानदान से। फिर वह कैसे दाग सकेगा मिसिर के बेटे को? कल एक बार थाना सभापति से जाकर पूछना होगा। यदि थोड़ी भी गुंजाइश हो तो इसमें अड़ंगा लगा दे सभापति जी। लुत्तो ज़िंदगी भर बिना पैसे की गुलामी करेगा। सब किए कराए पर पानी फिर रहा है। आखिर लुत्तो का भैलू? जितन बाबू के तीनों फुफेरे भाई मुँह लटकाकर बैठे हैं। सबसे बड़े भाई बलभद्र चौधरी खेती बाड़ी देखते हैं। मोटी बुद्धि के आदमी हैं, मजला वीरभद्र मैट्रिक पास करने के बाद तंबाकू का कारोबार करता है और आजकल कांग्रेसी भी हो गया है। लुत्तो की पैरवी से सभापति ने क्रियाशील सदस्य चुन लिया है। सबसे छोटा शिवभद्र निरक्षर भट्टाचार्य है, भैंस चराता है। जित्तन बाबू के पीछे तीनों भाई हाथ धोकर पड़े हैं, लेकिन जाल में फंसता ही नहीं। बलभद्र चौधरी बोले, तुम लोग कुछ कर नहीं सकते। देख रहे हो ना जित्तन ने दो चक्कर परती बचा ली। भाई साहब, इस लुतवा साले का कोई वैल्यू नहीं। मैं सामने इसलिए नहीं होता हूँ कि मामी ने बाबूजी पर तीन तीन मुकदमे किए थे। कोई बात होते ही जित्तन तुरंत मुकदमे का कागज़ दिखाकर कहेगा कि पुरानी दुश्मनी साध रहा है। तुम्हारी बात पर मुझे भरोसा नहीं। गांठ से पूरे सात सौ रुपये भी खर्च हुए। न तो आम के बाग वाले मामले में कुछ हुआ और न पड़ती। और उसने घर बैठकर ही ऐसी चरखी चलाई कि आज गाँव में ढोल डिगडिगा रहा है। शिवभद्र बहुत देर से कुछ कहना चाहता था। अचानक उत्तेजित होकर बोला, मेरी बात तो आप लोग मानते नहीं। मुझे हुक्म दीजिए, एक रात में तो चुप रह शिवा, बलभद्र चौधरी ने डांट बताई। भाई साहब, मेरे दिमाग में एक बात आई है, लेकिन इसमें भी थोड़ा खर्च वर्च करना पड़ेगा। वीरभद्र अपने बड़े भाई के पास खिसक जाता है। तजमनिया को किसी तरह काबू में ले आए तो सब झंझट साफ़ हो जाए। अजी कोशिश करने से क्या नहीं होता है, बलभद्र चौधरी ने मुँह विकृत करते हुए कहा। उधर मुंशी जलधारी रोज सर्वे कचहरी में मुझसे कूट करता है। कहिए चौधरी जी, हम लोगों को इस गाँव में बसने दीजिएगा या नहीं? सुनकर देह लहराने लगती है।
वीरभद्र प्रतिज्ञा करने के अंदाज में कहता है, अच्छी बात है, गाँव में बसना चाहता है, मिट्टी के नीचे बसा देंगे। हुआ सवेरा में खबर छपने तो दो जरा। आज मैं कुबेर भैया को फिर चिट्ठी लिखता हूँ, पटना। डिग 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 डिडिक डिडिक डिग। अरे काह का ढोल बजता है? शादी का? किसकी शादी? बात पूछती हूँ तो दिल लगी क्यों करती है? कौन करती है दिल लगी? तजमनिया की सीथ में सिंदूर देकर शादी करेंगे जित्तन बाबू। हैं? गंगा शपथ? सुनो दीदी, मैं अभी देख कर आ रही हूँ। जित्तन बाबू का झबरा कुत्ता है ना, उसको गोदी में लेकर कंघी से केश संवार रही थी। मेरे साथ में जयवंती भी थी। जयवंती ने क्या कहा जानती हो? तुम ही कहो जयवंती, ऐसी बेशर्मी वाली बोली मुझसे नहीं बोली जाती। मैंने कहा कि लैला मजनू ठेठर में तो लैला मजनू के कुत्ते को मजलूम प्यार करता था। तुम तो उल्टी रीत कर रही हो ताजमनी। इस पर वह बोली, थिएटर में जो बात होती है सो गाँव घर में नहीं होती। खूब खुश है ताजमनी आजकल, क्यों? मैंने बहुत दिनों से देखा नहीं है, मेरी ही उम्र की है। तुम्हारी उम्र की है, लेकिन देखने में तो लगती है जैसे हम लोगों के बैस की है। रंडी पतुरिया के बैस का पता थोड़ा लगता है ऊपर से। दवा खाती होगी। जरूर खाती होगी। लगता है मलारी छौड़ी भी कोई दवा खाती है। खाती होगी। जो भी कहो जित्तन बाबू मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। हाँ दीदी, हम लोगों का कुछ नहीं बिगड़ा है। बेकार क्यों दोख दूँगी, क्यों री जयवंती? मुझे भी अच्छे लगते हैं। तब उस दिन क्यों कह रही थी बड़े खराब आदमी हैं, अलान है, फलान है? तू भी तो कहती थी। देख, मैं तुम दोनों से उम्र में बड़ी हूँ, समझा देती हूँ। हवेली के पिछवाड़े होकर आती जाती है। याद रखना, जित्तन बाबू की फुलवारी का अड़हुल फूल कभी मत तोड़ना। हाँ। क्या होगा बोलो ना, फूल तोड़ने से क्या होगा? होगा क्या, न मरेगी न जाएगी, दिन रात हाय हाय करेगी। तुमने कभी तोड़ा था क्या? चल भाग। डिडिक डिडिक डिडिक। गांव में ढोल हन हन बोल, लाख टका खोल, लाल कन्ना मोल, लाल कन्ना डोरी में, मुद्री राखल खोली में, मुद्री जे हेराए गेल, कन्ना गे झमाए गेल, कांद रे कहरिया, दौड़े रे पहरुआ, बाख बाख बाख। मीत आजकल मौज में है। रोज सुबह को दिल बहादुर ताजमनी के साथ पहुंच जाता है। कराऊं छह तपाई लाई अपने पास आने के लिए सुबह से ही चिल्लाना शुरू कर देता है। जिद्दा जी ने कहा है दे आओ।
सुधना अब माँ तारा की ठिठोली नहीं करता। उसने मन ही मन मनौती की थी, यदि मीत उससे दोस्ती कर ले तो माँ तारा को वह सचमुच माँ समझेगा। दिदिया के साथ वह भी कीर्तन गाएगा। मीत ने उससे दोस्ती कर ली है। दौड़ दौड़ कर गेंद खेलता है उसके साथ। ताजमनी ने मीत के गले में रेशमी फीता बाँध दिया है। ओ माँ, मैं कहाँ जाऊँ? ये तो सचमुच बोली बूझता है। रे सुधना, देख कैसा चिढ़ गया है। अच्छी बात है, नाराज़ मत हो मीत बाबू। तुम्हारी दुल्हन मुंदरी नहीं खोएगी। अब तो हुआ ना लाख रुपया की दुल्हन। बाख बाख, वह तुमको भी दौड़ने कहता है अपने साथ। सुधना मुग्ध है मीत पर। मैं नहीं दौड़ती। गंगा काकी की टोली से लौटी आ रही हैं। ताजमनी के दरवाजे के पास ठिठक कर खड़ी हो गई। वाह रे सुहाग, कुत्ते से खेलती है। खखा कर बोली, तजमनिया, जाओ काकी, गाँव में किस बात की ढोलाही दी जा रही है? जानबूझकर अनजान बनती है तू। मैं भी तो वही बात पूछने आई हूँ कि लोगों की परती ज़मीन छिनवा कर जितन बाबू को क्या मिला? किसने परती ज़मीन छिनवाई किसकी? देख तजमनिया, डगड़िन के पेट से पेट छिपाती है, जिसका कुत्ता तेरी गोदी में खेलता है, उसके दिल की बात भला नहीं जानेगी तू? मुझसे पूछती है। ताजमनी चुप हो गई। गंगा काकी आजकल हमेशा झगड़ने का बहाना ढूंढती रही। गूँगे का दुश्मन नहीं। लेकिन गंगा काकी क्यों चुप रहे? वीरभद्र बाबू और लुत्तों ने मिलकर कहा है, तजमनिया को इतना तंग करो कि उसकी ऐंठन दूर हो, जितन कुछ नहीं बोल सकता, उसकी हिम्मत नहीं। तो मेले में तंबू लेकर नहीं जाएगी तजमनिया? दशहरा का मेला तो अब करीब है, इस बार तो सभी जाएँगे। तजमनिया के ओर थरथराए, वह कुछ जवाब नहीं दे सकी। कोहड़े को घोड़े का अंडा समझकर से रही है तू, किस गुमान में है तू? जितन तुमको हवेली में बहुरानी बनाकर रखेगा। गंगा जल से मुँह धोकर रखो। मैं धरती पर तीन रेख खींचकर कहती हूँ, कभी नहीं कभी नहीं। बाख बाख। मीत, गंगा काकी आँगन के बाहर जाकर बोली, जैसा मालिक वैसा कुत्ता। ढोल की डिगडिगी पर सारा गाँव रह रहकर डगमगा जा उठता है, मानो। पुरानी परती पर जिसकी एक इंच भी ज़मीन नहीं, वह भी सरकार के इस कानून से क्षुब्ध है। जितन बाबू की तरह पहले से ही लोग अपनी धरती को तोड़ देते तो आज यह बात नहीं होती। परती तोड़ने से क्या हुआ? है तो आखिर परती ज़मीन, जितन की ज़मीन कैसे बच सकती है? कर्मचारी अभी यह कह रहा था कि जिस पर हल की रेफ भी पड़ गई है, उसको हम नहीं ले सकते, वह परती तो नहीं रही। भीमल मामा कहते हैं, कौमार्य भंग, जिस परती का कौमार्य भंग हो चुका हो, उसको नहीं लेगी सरकार। बस अब तो तीन ही दिन बाकी है, तीन दिन भी काफ़ी हैं। क्या बोले भीमल मामा? कुमारी सधवा को भी?
भैया, पागलों की बात पर क्या बहस करना। एक से एक पगलैंट जमा हुए हैं गाँव में। भिम्मल मामा, मनमोहन बाबू और जित्तन बाबू। अच्छा एक बात तो कहो, क्या ज़्यादा पढ़ने लिखने से आदमी पागल हो जाता है सचमुच? ज़्यादा गुड़ तीता होता है ना? किंतु गाँव में ऐसे लोग भी हैं जिन्हें भिम्मल मामा की बात से प्रेरणा मिली। तीन दिन भी काफ़ी हैं। सिर्फ़ तीन दिन ही नहीं, तीन दिन रात। आज ही रात से क्यों नहीं? अच्छा साँझ होने दो। साँझ हुई, एक करकट बुद्धि किसान ने अपने हलवाहों को बुलाया। हठात अपने मालिक को कृपालु होते देखकर हलवाहे सतर्क हुए। उन्होंने आपस में कानाफूसी की। आँखों ही आँखों में बातें हुई। क्या बात है? रात में खस्सी बकरा काटकर भोज क्यों खिला रहा है? मामला संगीन समझ बहाना बनाकर वे भाग खड़े हुए। गाँव के दमकन बुद्धि किसान अपने प्रतिद्वंदी के हलवाहों, चरवाहों तथा नौकर मजदूरों से बहुत प्रेम का बर्ताव करते हैं। घर की बात, खेती गृहस्थी की भीतरी बातें तो ये ही बतला सकते हैं। क्यों घुतना? आज की बुलाहट शाम में क्यों हुई है? सुना है खिलाने पिलाने का भी प्रबंध है। हाँ कह रहे थे कि खा पी लो और रात भर परती पर हल चलाओ, सिर्फ़ रेफ देते जाओ। हैं? ठीक बात, ठीक ही कहते हो है तुम्हारे मालिक। कोई हरस तो नहीं, कोई दंड जुर्माना तो नहीं लगेगा? नहीं, मैं भी अपने हलवाहों को बुलाता हूँ। हींग की छौंक की तरह बात फैली गाँव में। एक पहर रात बीतते बीते परती पर हल चलने लगे। सभी अपनी परती बचा रहे हैं तोड़कर। ए, चुपचाप, कर्मचारी को मालूम न होने पाए, नहीं तो कोई बखेड़ा खड़ा कर बैठेगा। लहरों को गिनकर भी आमदनी करने वाला आदमी ही सरकारी कर्मचारी हो सकता है। वह पहले से ही साइकिल लेकर चक्कर काट रहा है परती पर। दो तीन सिपाही हैं साथ में, कुछ कहता नहीं है किसी से। किसानों का नाम और हलों को गिनकर नोट कर लेता है। रोशन बिस्वा के साथ गरुड़ध्वजा साइकिल पर हर गिरोह के पास जाता है। घबराने की बात नहीं, बात तय हो गई है। दो रुपया ही फ़ी हल, कोई अड़ंगा लगा दे तो इससे ज़्यादा खर्चा हो सकता है। कोई बात नहीं, दो रुपया फ़ी हल लगे तो लगे, कोई गैर कानूनी कार्रवाई तो नहीं करेगा पीछे। रोशन बिस्वा जीप से ओट चाट कर मुस्कुराते हुए गरुड़ झा की ओर देखता है। गरुड़ झा कहता है, नया कानून की पूरी बात तुमको कोई बालिस्टर भी नहीं बता सकता अभी। अंदर में कौन कौन नोक्स है सो कौन जाने। लेकिन खाया हुआ मुँह चुप तो रहेगा, बाद में जो हो सो हो। गरुड़ध्वजा इतना बेवकूफ़ नहीं कि सारी ज़िम्मेदारी अपने सिर पर ले ले। असल में गरुड़ध्वजा चाहता है कि इस सिलसिले में दो चार मुकदमे हो जाएँ तो अच्छा। लेकिन कर्मचारी ने कहा, नहीं झा जी, जिसका खाएँगे उसके साथ नमक हरामी नहीं करेंगे। कर्मचारी इतना कच्चा नहीं कि अपनी पोल खोल दे। जब तक कि परती छीनी नहीं गई है, बजाबता वह कोई कानूनी कैसे कर सकता है? लेकिन इसी को कहते हैं लहरों को गिनकर भी चांदी काटना। एक हज़ार रुपया तो सिर्फ़ छित्तन बाबू दे रहे हैं, जो रमई वाले बाबुओं का ट्रैक्टर भाड़ा पर लाने गए हैं। नए कानून की लहरें आती हैं, जाती हैं। चांदी के रुपए मछलियों की तरह छटपटाते हैं, कागज़ के नोट पक्षियों की तरह फड़फड़ा कर उड़ते हैं। ब्रह्म पिशाच वाली बात झूठ नहीं। ग्राम पुस्तकालय के पटनागार में भिम्मली ठहाका लगाते हुए कहते हैं भिम्मल मामा, परती पर जाकर देवगणों को देखो, हल जोतते रहे हैं। पोप the fourth Choubey भी हल मंगनी करके आया है रामलला की परती बचाने। बा सहुआइन को जब किसी ने हल मंगनी नहीं दिया तो उसने अपनी तीनों जवान बेवा बेटियों को ललका कर कहा, चल रही नित्या रितिया सितिया, ले एक एक कुदाल हाथ में, ये नील गाय जैसी देह किस दिन काम आएगी? सिर्फ़ देवगण ही नहीं, देवियाँ भी। हा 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 हा। बोलो बा। आगे अगले अंक में। धन्यवाद।